Hello students, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल tayari online में। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 6 to 8 का वर्कशीट नंबर 41। वर्कशीट है 21 अगस्त 2020 का। आज का हमारा टॉपिक है सोशल साइंस Activity. आज हमें सोशल साइंस में कुछ Activity करने हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट 41। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी वर्कशीट 41 को सॉल्व करने में हमारे वीडियो से हेल्प मिल सके। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 41। वर्कशीट नंबर 41 में हमें कुछ एक्टिविटीज़ दी हुई हैं, जिन एक्टिविटीज़ को आज हमें करना है। तो यहाँ देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को सबसे पहले हम पढ़ेंगे, उसके बाद जो भी एक्टिविटीज़ इसमें दी हुई है उसको करेंगे। स्वतन्त्रता दिवस के नाम पर मन में उमंग और उत्साह भर जाता है, तिरंगा झंडा याद आने लगता है, मन में गीत बजने लगता है। और इस समय आपके मन में कौन कौन सा देशभक्ति गीत आ रहा है, उनकी पहली पंक्तियाँ लिखिए। तो बच्चों अभी अभी हम सब ने स्वतन्त्रता दिवस मनाया है। कब? तो 15 अगस्त को। स्वतन्त्रता दिवस का जब भी ख्याल आता है तो हमारे मन में देशभक्ति के अनेकों गाने गूंजने लगते हैं। तिरंगा झंडा तीन रंगों से बना हुआ होता है। पहला रंग होता है केसरिया, दूसरा रंग होता है सफ़ेद और तीसरा रंग होता है हरा। इन तीनों रंगों से बना होता है तिरंगा झंडा और बीच में अशोक चक्र होता है जो नीले रंग से बना होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की Activity. तो Activity में हमें कहा गया है कि जब हमें स्वतन्त्रता दिवस की याद आती है तब हमारे मन में कौन कौन से गीत आने लगते हैं, उन गीतों की एक एक पंक्तियां हमें इन सारे लाइनों में लिखने हैं। तो बच्चों आप लोगों के मन में जो जो गीत सबसे पहले आ रहा है उन गीतों की प्रथम पंक्तियां आप इन बॉक्सेस में लिखें। और यहाँ मैं भी लिखती हूँ कि मेरे मन में स्वतन्त्रता दिवस के अवसर पर कौन कौन सी गीत आते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले आता है मेरे मन में वंदे मातरम। सॉन्ग है वंदे मातरम। वंदे मातरम सुजलम सुफलम मलयज शीतलम सस्य श्यामलम मातरम वंदे मातरम। जिसके रचयिता कौन है? जिसके रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। बंकिम चंद्र चटर्जी का लिखा हुआ गीत है वंदे मातरम। और दूसरा देखिए, तो यहाँ पे कहा गया है कि कौन कौन से, यानी कि बहुत सारे गीत हैं जो हमारे मन में आता है। तो दूसरा यहाँ पे मेरे मन में आता है, हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के, मेरे देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। और देखिए और भी सॉन्ग्स हमारे मन में आते हैं। ऐ मेरे वतन के लोगों, तुम खूब लगा लो नारा, ये शुभ दिन है हम सबका, लहरा लो तिरंगा प्यारा। और ये सॉन्ग गाया गया है लता मंगेशकर जी के द्वारा। लता मंगेशकर जी को और क्या कहते हैं? लता मंगेशकर जी को स्वर कोकिला कहते हैं। उसके बाद मेरे मन में आता है एक बहुत ही फेमस गीत है, कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो ये सारे सॉन्ग्स बच्चों देशभक्ति से संबंधित सॉन्ग्स हैं, क्योंकि इन सारे सॉन्ग्स में देश का और देश के उन वीर जवानों का गुणगान किया गया है जो हमारी रक्षा के लिए सरहदों पे तैनात रहते हैं। अगर आप लोगों ने पहला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने स्वतंत्रता दिवस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई थी कि स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है 15 अगस्त को और क्यों मनाया जाता है, तो 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ था और इसी सुअवसर पर हर वर्ष स्वतंत्रता दिवस जो है वह 15 अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि हमारा देश भारत वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा। हमारे देश को आज़ाद कराने के लिए बहुत से महान लोगों ने अपनी आहुति दी, अपना बलिदान दिया, तब जाकर के हमारा देश स्वतंत्र हुआ। चलिए अब देखते हैं दूसरी Activity क्या है, क्या करना है हमें। तो यहाँ देखिए, स्वतंत्रता दिवस के दो नारे लिखिए। तो हमें यहाँ स्वतंत्रता दिवस के दो नारे लिखने हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे दो नारे। पहला हो गया हमारा जय हिंद। जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। और दूसरा हम लिखेंगे वंदे मातरम। वंदे मातरम का नारा बंकिम चंद्र चटर्जी ने दिया था।
चलिए अगला Activity देखते हैं। अगला Activity क्या है? अब देखिए हमारा अगला Activity है, नीचे दिए गए गीत को अपने परिवार के साथ गाकर मोबाइल में रिकॉर्ड करके भेजिए। तो बच्चों, यह गीत हमारे देशभक्ति से संबंधित है, इसे हम गाते हैं साथ मिलकर के। मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। माँ तुम्हारा ऋण बहुत है, मैं अकिंचन, किंतु इतना कर रहा फिर भी निवेदन। थाल में लाऊं सजा कर भाल जब भी, कर दया स्वीकार लेना यह समर्पण। मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित। गान अर्पित प्राण अर्पित, रक्त का कण कण समर्पित। चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। मांझ दो तलवार को लाओ ना देरी, बांध दो कस कर कमर पर ढाल मेरी। भाल पर मल दो चरण की धूल थोड़ी, शीस पर आशीष की छाया घनेरी। तन समर्पित मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित। स्वप्न अर्पित प्रश्न अर्पित, आयु का छन छन समर्पित। चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित।
बच्चों, इस गीत को आपको सपरिवार गाना है और गा करके रिकॉर्ड करना है, रिकॉर्ड करके इसे आपको भेजना है। चलिए अब अगला Activity देखते हैं। अगला Activity क्या है हमारा? तो बच्चों यहाँ देखिए, अगली Activity हमारी है, ऊपर दिए गए विभिन्न स्वतंत्रता सेनानियों के चित्र हैं, उनको पहचानते हुए उनके नाम लिखिए। तो यहाँ देखिए स्वतंत्रता सेनानियों के इमेज दिए हुए हैं, यानी कि चित्र दिए हुए हैं। हमें क्या करना है, इनके चित्रों को पहचानना है और उसके नीचे उनका नाम लिखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए यह इमेज किसका है? तो ये इमेज है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई कविता तो आप सबने पढ़ी होगी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई। अब दूसरा देखिए, इस इमेज को गौर से देखिए, इस चित्र को। ये चित्र किनका है? तो ये चित्र है मंगल पांडे का। मंगल पांडे। मंगल पांडे कौन थे? तो यह भी एक स्वतंत्रता सेनानी थे। तीसरा चित्र जो है वह किनका है? तो यह है चंद्रशेखर आजाद। यहाँ देखिए, इस चित्र को तो आप सभी जानते होंगे कि यह किनका चित्र है। यह चित्र है भगत सिंह का। भगत सिंह जिन्हें आज भी लोग बहुत ही गर्व के साथ, सम्मान के साथ याद करते हैं। अपने आप को देश की आज़ादी के लिए कुर्बान कर दिया। भगत सिंह मात्र 21 वर्ष के थे जब इन्हें अंग्रेजों ने फांसी पर चढ़ा दिया था। इस इमेज को यानी इस चित्र को गौर से देखिए, यह चित्र किनका है? यह चित्र है सुभाष चंद्र बोस जी का। नेता सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस जी का नारा है जय हिंद। और सुभाष चंद्र बोस जी ने क्या कहा था? तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। अगला चित्र जो है वह है महात्मा गांधी का। महात्मा गांधी को और किस नाम से पुकारते हैं? आप हमें कमेंट में बताएं कि महात्मा गांधी को और किस किस नाम से जाना जाता है। यहाँ देखिए ये इमेज किनका है? तो ये इमेज है सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू भी एक स्वतंत्रता सेनानी थी। जब हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था उस समय सरोजनी नायडू ने देश की आज़ादी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी।
तो सरोजनी नायडू एक देशभक्त थी। तो ये चित्र देखिए, ये चित्र है स्वतंत्रता सेनानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का। ये चित्र है बाल गंगाधर तिलक का। किनका चित्र है? तो ये चित्र है बाल गंगाधर तिलक। हम लोगों ने पढ़ा है लाल बाल और पाल, पढ़ा है ना? तो उसमें से ये किनका चित्र है? बाल गंगाधर तिलक। तो आज का ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। वर्कशीट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी इस वर्कशीट को करने में हमारे वीडियो से हेल्प मिल सके। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। आप हमें टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।